Hi guys, welcome to my channel Priya food. आज हम बनाएंगे नेनुआ की सब्जी। तो हम लोग तो नेनुआ बोलते हैं, बहुत लोग इसको गिलकी भी बोलते हैं। तो ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए अब ये सब आज हम बनाते हैं ये नेनुआ की सब्ज़ी या गिलकी की सब्ज़ी, आप जो भी बोलना पसंद करते हो या जो भी आप बोलते हो, जिस नाम से भी आप इसे जानते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए उसके लिए हमने क्या-क्या सामान लिए हुए हैं। तो ये देखिए, ये है नेनुआ जो है। अब इसको अच्छे से हम छील धुल के और इसको इसका छिलका हटा देते हैं। उसके बाद इसको कट करेंगे और उसके लिए हमने लिए हैं देखिए ये प्याज, हरी मिर्च, नमक, हल्दी पाउडर, मेथी दाना और लहसुन। और ये हमने इसको छील के अच्छे से इसको कट कर लिया है। अब एक कढ़ाई में हम तेल डालते हैं गर्म होने के लिए। आप चाहें तो आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो, और अगर आपको प्याज नहीं पसंद है तो आप प्याज को हटा भी सकते हैं। तो अब इसमें हम डालते हैं ये बारीक कटा हुआ लहसुन और इसको कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम मेथी दाना और उसे भी फ्राई करेंगे कुछ सेकंड के लिए। तो ये हरी सब्जी है जो कि हरी सब्जी तो वैसे भी हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छी होती है और इसमें बहुत मसाला भी नहीं पड़ता है। तो ये जो है बहुत ही फ़ायदा करती है और खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। आप इसमें प्याज की क्वांटिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये लहसुन फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम प्याज डाल के इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। ये सब सब्जी बनाते समय जो है तेल भी बहुत कम लगता है, तेल का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है इस इन सब सब्जियों को बनाने में। तो ये हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। तो अब अब इसमें डालते हैं हम कटी हुई मिर्च। कटी हुई मिर्च को हमने पहले नहीं डाला था, तो अब हम मिर्च इसमें डालते हैं, इसको भी फ्राई कर लेते हैं। प्याज को हमें बहुत देर तक फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा जो है रेड हो जाएगी बस। उसके बाद अब इसमें डालते हैं हम ये हल्दी पाउडर। तो देखिए ये प्याज भी फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम डालते हैं ये कटी हुई सब्जी।
तो इस समय इस सब्ज़ी को बनाने में गैस का जो फ्लेम है उसको हाई कर दें, क्योंकि ये थोड़ा पानी भी इसमें, पानी ये सब्ज़ी छोड़ती है तो इसलिए गैस का फ्लेम हाई कर दें ताकि जो है उसका पानी भी जल्दी सूख जाए। अगर आप लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाता है। सब्ज़ी पकने में तो टाइम नहीं लगता है, सब्ज़ी बहुत जल्दी ये पक जाती है, लेकिन इसमें पानी जो छोड़ता है उसको सुखाने में बहुत टाइम लगता है। तो इसलिए आप ये सब्ज़ी गैस का फ्लेम हाई करके पकाएं और जब पानी थोड़ा कम हो जाए तब फिर आप मीडियम कर दें उसे गैस को। तो अब इसको अच्छे से चला के और हम प्लेट से इसको ढक देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। गैस का फ्लेम हाई ही रहने देंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम प्लेट हटाते हैं और ये आप देख सकते हैं कि हमने इसमें पानी नहीं डाला है और कितना ज़्यादा पानी ये सब्ज़ी छोड़ती है। तो आप इसको हाई फ्लेम पे ही पकाएं ताकि इसका पानी जल्दी से जल जाए। सब्ज़ी पकने में तो टाइम नहीं लगता है, लेकिन इसका पानी सुखाने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो अगर आप गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो बहुत जल्दी इसका पानी भी सूख जाता है। तो देखिए अब इसको हम चलाते हैं, आप देख सकते हैं कुछ पानी कम हो गया है, लेकिन अभी भी इसमें बहुत पानी है और सब्ज़ी तो लगभग पक ही गई है। तो अब इसको हम खोल के कुछ देर के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए सारे पानी इसका सूख चुका है और ये सब्ज़ी भी हमारी बन के तैयार हो चुकी है। ध्यान रखें अगर आप इसमें आलू डालेंगे तो इसका पानी बहुत जल्दी जो है सूख जाता है, और अगर आलू नहीं डालते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है इसके पानी को सुखाने में। तो गैस का फ्लेम हाई रखें। और ये सब्ज़ी देखिए हमारी बन के तैयार हो चुकी है और ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये हमारी सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस तरीके से ये सब्ज़ी बना सकते हैं, जो बनाने में बहुत ही सिंपल है और बहुत ही कम मसालों का यूज़ होता है। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस तरीके से सब्ज़ी बनाइए, खाइए और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।